Hello friends, welcome to JANI TALKS। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे polity, साइंस और ज्योग्राफी के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो दोस्तों बने रहिए आज की वीडियो में। HRTC conductor exam से संबंधित दोस्तों ये जो हमारी क्लास है वो थर्टी फोर्थ क्लास है। अगर इससे पहले की थर्टी थ्री क्लासेज आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। बाकी अगर दोस्तों आपको इन वीडियो से संबंधित पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या को कौन बदल सकता है? तो फर्स्ट क्वेश्चन है, who can change the number of जजेस of the Supreme Court? Option A है राष्ट्रपति आदेश, बी है कानून द्वारा संसद, सी है सुप्रीम कोर्ट की अधिसूचना और डी है केंद्र सरकार की अधिसूचना। तो आपको बताना है दोस्तों जो सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या है उसको कौन बदल सकता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, कानून द्वारा संसद जो है दोस्तों वो जजों की संख्या को बदल सकती है। तो ऑप्शन इसका बी जो है वो राइट हो जाएगा। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए वर्तमान में दोस्तों जजों की संख्या कितनी है। तो दोस्तों यहाँ पर आप इसके संबंधित जो एक्सप्लेनेशन है वो देख सकते हैं। संसद को कानून बनाने का अधिकार है, संसद कानून द्वारा जजों की संख्या को बदल सकती है। प्रारंभ में सुप्रीम कोर्ट में सात जज थे, ये संख्या उन्नीस सौ छप्पन में दस, उन्नीस सौ साठ में तेरह, उन्नीस सौ सत्तर में सतारह। यहाँ पर दोस्तों जो चीफ जस्टिस हैं उनको ऐड नहीं किया गया है। उन्नीस सौ पचासी में पच्चीस हो गई थी। और दोस्तों आप सभी को पता है लेटेस्ट इसमें अमेंडमेंट जो हुआ था वो हुआ था दो हज़ार उन्नीस में। इसमें इनकी संख्या दोस्तों इकतीस से चौंतीस कर दी गई थी। वर्तमान में ये संख्या जो है including chief justice of India कितनी है, थर्टी फोर। तो वर्तमान में दोस्तों जो सुप्रीम कोर्ट में जजेस की संख्या है वो कितनी है, थर्टी फोर है, जिसमें थर्टी थ्री जो है वो जजेस हैं और एक जो है दोस्तों वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, मुख्य न्यायाधीश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य करने के लिए व्यक्ति को उच्च न्यायालय में कम से कम कितने वर्ष तक कार्य करना चाहिए? तो दोस्तों कितने वर्ष का उन्हें कम से कम अनुभव होना चाहिए हाई कोर्ट में? What is the minimum number of years a person must serve in the high court to serve as the chief justice of Supreme Court? Option है ए दस वर्ष, बारह वर्ष, पंद्रह वर्ष या फिर बीस वर्ष। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, मिनिमम दोस्तों टेन ईयर्स। ऑप्शन इसका ए जो है वो राइट हो जाएगा, मिनिमम टेन ईयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद ये कहता है कि सभी सार्वजनिक जगहें सभी नागरिकों के लिए हैं? तो which article of the constitution of India says that the all public places are for all citizens? Option A है अनुच्छेद पंद्रह दो, अनुच्छेद सोलह दो, अनुच्छेद सत्रह दो या फिर अनुच्छेद अठारह दो। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद पंद्रह दो जो है दोस्तों वो सभी सार्वजनिक जगहें जो हैं आम नागरिकों के लिए है, इसका वर्णन करता है। तो ऑप्शन इसका ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर पाँच साल में राज्य के वित्तीय संबंधों के लिए क्या नियुक्त किया जाता है? What is appointed every five years for the financial relation of the state. आपको बताना है दोस्तों, हर पाँच साल में राज्य के वित्तीय संबंधों के लिए क्या नियुक्त किया जाता है? वित्त आयोग, अंतर्राज्यीय आयोग, राष्ट्रीय आयोग या फिर केंद्रीय आयोग। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, वित्तीय आयोग का गठन किया जाता है। तो दोस्तों वित्तीय आयोग का गठन जो है वो आर्टिकल 280 के तहत किया जाता है। भारतीय संविधान के आर्टिकल 280 के तहत वित्त आयोग का गठन किया जाता है। तो पहला वित्त आयोग कब अस्तित्व में आया था? 1951 में। और इसके जो दोस्तों अध्यक्ष थे वो कौन थे? वो थे कौन थे इसके पहले अध्यक्ष? तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस आयोग को केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय संबंधों को परिभाषित करने के लिए किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी वर्ष पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस विपक्ष में बैठी? In which of the following years did the Indian National Congress sit in opposition for the first time? दोस्तों पहली बार कांग्रेस जो थी विपक्ष में कब बैठी थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, छिहत्तर या फिर सतहत्तर। तो दोस्तों तीस वर्षों के इतिहास में कांग्रेस जो थी वो विपक्ष में पहली बार बैठी थी उन्नीस सौ सतहत्तर में। तो ऑप्शन इसका डी जो है वो सही हो जाएगा, नाइनटीन नाइन्टी सेवन, उन्नीस सौ सतहत्तर में बैठी थी। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में देश की स्वतंत्रता के 30 वर्ष पश्चात उन्नीस सौ सतहत्तर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार हार का स्वाद चखा। तो इसमें दोस्तों जो मोरारजी देसाई थे वो जनता पार्टी से भारत के प्रधानमंत्री बने थे। दो वर्ष तक ही उनकी सरकार चली थी। नेक्स्ट जो है वो है भारत का उपराष्ट्रपति। आपको बताना है जो भारत के उपराष्ट्रपति हैं उनका चुनाव या फिर राष्ट्रपति कैसे बनते हैं। ऑप्शन ए है राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है, राज्यसभा सदस्यों द्वारा चुना जाता है, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा चुना जाता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन इसका सी जो है वो राइट हो जाएगा, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा चुना जाता है। और जो भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है दोस्तों वो क्या होता है, जो राज्यसभा होती है उसका सभापति होता है। और मिनिमम जो एज है दोस्तों थर्टी फाइव ईयर। राष्ट्रपति बनने के लिए दोस्तों जो एज लिमिट है वो है मिनिमम थर्टी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कमीशन ने भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्विशासन पद्धति में बदलाव की सिफारिश की थी? तो कौन सा दोस्तों वह है अधिनियम या फिर कमीशन था? Commission, Simon commission, Sapru commission, Butler commission या फिर इनमें से कोई नहीं। दोस्तों भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्विशासन पद्धति में बदलाव की जो सिफारिश की थी वो की थी साइमन कमीशन ने। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। कब आया था साइमन कमीशन भारत? उन्नीस सौ सत्ताईस अट्ठाईस में। तो इसका साइमन कमीशन उन्नीस सौ सत्ताईस में बनाया गया था। इस कमीशन ने भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्विशासन पद्धति में बदलाव की सिफारिश की थी। भारत में दोस्तों इसका काफ़ी विरोध हुआ था क्योंकि इसके सात सदस्य थे वो सभी अंग्रेज थे।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों वो है निम्नलिखित में से कौन सा यूरोपीय देश चारों तरफ से अन्य देशों से घिरा हुआ नहीं है। यहाँ पे याद रखना है घिरा हुआ नहीं है, यानी कि उसकी जो सीमा है वो समुद्र से लगती है। तो ऑप्शन ए है हंगरी, कोसावो, चेक गणराज्य या फिर स्पेन। तो दोस्तों इनमें से इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, स्पेन जो है दोस्तों वो चारों तरफ से देशों से घिरा हुआ नहीं है, तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। बाकी हंगरी, कोसावो और चेक गणराज्य हैं दोस्तों है ये जो है वो लैंडलॉक्ड कंट्री है, चारों तरफ से देशों से घिरी हुई हैं। तो ये एक्सप्लेनेशन है। स्पेन जो है दोस्तों वो दक्षिणी पूर्वी यूरोप में इबेरियन प्रायद्वीप में स्थित है। दक्षिण और पूर्व में स्पेन की सीमा जो है दोस्तों वो भूमध्य सागर से लगती हैं। हंगरी, कोसावो और चेक गणराज्य जो है मैंने बता दिया आपको, ये अन्य देशों से घिरे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा जलडमरू मध्य भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ता है। तो कौन सा दोस्तों जो जलडमरू मध्य है वो भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ता है। ऑप्शन है हॉर्मुज जलडमरू मध्य, जिब्राल्टर जलडमरू मध्य, बोरो बोस्पोरुस जलडमरू मध्य या फिर डोवर जलडमरू मध्य। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है जिब्राल्टर, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, जिब्राल्टर इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों पश्चिम में जिब्राल्टर जलडमरू मध्य जो है वो भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ता है, जबकि पूर्व में दोस्तों ये ब्लैक सी वह जो मरमरा सागर है उसको ज्वाइंट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी झील केन्या, तंजानिया और युगांडा के बीच सीमा का निर्माण करती है। तो ऑप्शन आपके सामने है तुर्काना झील, विक्टोरिया झील, तिबू झील या फिर तानगेनिका झील। तो ऑप्शन इसका जो राइट हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी विक्टोरिया झील। तो विक्टोरिया झील आपको पता है दोस्तों अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है। तो विक्टोरिया झील क्षेत्रफल की दृष्टि से मैंने बता दिया आपको सबसे बड़ी झील है और इसका जो कुल क्षेत्रफल है वो है अड़सठ हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर। अमेरिका की लेक सुपीरियर के बाद दोस्तों ये विश्व की दूसरी सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन बी विक्टोरिया झील। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को भी अवश्य सब्सक्राइब करें। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों वो है पृथ्वी की किस परत को सियाल भी कहा जाता है। तो ऑप्शन है कोर, भूपर्पटी, मेंटल या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों पृथ्वी की किस परत को सियाल कहा जाता है? तो दोस्तों ये कहा जाता है भूपर्पटी को। तो ऑप्शन इसका बी जो है वो सही हो जाएगा, भूपर्पटी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सियाल क्यों कहा जाता है? क्योंकि दोस्तों इसमें सिलिकॉन और एल्यूमिनियम की काफ़ी मात्रा पाई जाती है। और जो मेंटल है दोस्तों उसको क्या कहा जाता है? उसको सीमा कहा जाता है। उसमें सिलिकॉन और मैग्नीशियम काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। और जो कोर है दोस्तों, कोर को दोस्तों नीफे कहा जाता है, उसमें निकल और आयरन की काफ़ी ज़्यादा मात्रा जो है वो पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों के लिए सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी है? बलुई मिट्टी, चिकनी मिट्टी, काली मिट्टी या फिर लेटराइट मिट्टी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन बी, जो चिकनी मिट्टी है दोस्तों वो पौधों के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है, क्योंकि दोस्तों ये जो है मिश्रण होता है अन्य मिट्टियों का। तो देख सकते हैं जो चिकनी मिट्टी है वो साधारण मिट्टी, बलुई मिट्टी और रेत का मिश्रण होती है, जो कि पौधों के लिए बहुत अच्छी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस उर्वरक में मिट्टी के पीएच मान को कम करने की क्षमता होती है? तो कौन सा दोस्तों वह उर्वरक है? ऑप्शन है यूरिया, रॉक फॉस्फेट, अमोनिया या फिर पोटास म्यूरेट। तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों पोटास म्यूरेट। ऑप्शन इसका डी जो है वो सही हो जाएगा। पोटास म्यूरेट जो है दोस्तों वो मिट्टी के पीएच मान को कम कर देता है, जिससे जो मिट्टी जो है वो कैसी हो जाती है, अम्लीय हो जाती है। यही जो है एक्सप्लेनेशन में आपको बताया है। नेक्स्ट है, राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है? तो दोस्तों राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है? तो राइबोसोम को दोस्तों प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, राइबोसोम का जो मुख्य कार्य है दोस्तों वो प्रोटीन का संश्लेषण करना है। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, प्रोटीन का संश्लेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निपेंथिस खासियाना जिसे घटपर्णी कहा जाता है दोस्तों नामक दुर्लभ एवं आपातीय पौधा कहाँ पाया जाता है? तो आपको बताना है कौन सी स्टेट में यह पाया जाता है, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, मेघालय या फिर उत्तर प्रदेश में। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी, मेघालय में दोस्तों यह पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे के किस भाग को केसर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? तो दोस्तों पौधे का कौन सा भाग केसर के रूप में यूज किया जाता है? बाह्य दल, पंखुड़ी, केसर या फिर वर्तिका या फिर वर्तिकाग्र। तो दोस्तों जो स्टिग्मा और स्टाइल होते हैं, वर्तिका और वर्तिकाग्र, इसमें दोस्तों इन भाग को दोस्तों केसर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, वर्तिका और वर्तिकाग्र। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, यहाँ पर करेक्ट आंसर पुंकेसर नहीं, इसका मैंने बता दिया आपको, वर्तिका या फिर वर्तिकाग्र होगा, तो यहाँ पर करेक्शन कर लेना आप। नेक्स्ट है, लौंग क्या है? तो आपको बताना है दोस्तों लौंग क्या है। तो दोस्तों तना की गांठें, जड़ की गांठें या फिर बंद कलियां। तो लौंग जो है दोस्तों वो है बंद कलियां, तो ऑप्शन इसका सी जो है वो सही हो जाएगा। लौंग जो है दोस्तों इसकी जो खेती है दोस्तों वो एशिया और जो अमेरिका है वहाँ पर की जाती है। नेक्स्ट है, हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा कौन सा होता है? तो आपने देखा होगा दोस्तों हल्दी, तो आपसे पूछा गया है जो हल्दी की खेती होती है इसमें खाने वाला इसका पार्ट कौन सा होता है, जो इसका पौधा होता है, जड़, प्रकंद, फल या फिर कंद। दोस्तों जो तना होता है वो खाने योग्य भाग होता है जिसे प्रकंद कहा जाता है, तो ऑप्शन बी हो, सही हो जाएगा। जैसे अदरक होता है दोस्तों, जड़ के अंदर का जो प्रकंद होता है, सॉरी जो मिट्टी के अंदर जो इसका भाग होता है जिसे प्रकंद कहा जाता है, वही खाने लायक इसका हिस्सा होता है, जिसे जड़ नहीं उसे प्रकंद कहा जाता है। तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध चीनी में कौन सा तत्व उपस्थित नहीं है? तो ऑप्शन आपके सामने है कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन या फिर ऑक्सीजन। दोस्तों जो शुद्ध चीनी होती है उसमें नाइट्रोजन उपस्थित नहीं होती है। ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। तो इसका हम आपको केमिकल फार्मूला बताते हैं। तो दोस्तों शुद्ध चीनी में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं। इसका जो सूत्र है वो है C twelve H twenty two O eleven जो है दोस्तों इसका केमिकल फार्मूला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तत्व के परमाणु का परमाणु क्रमांक 17 है और द्रव्यमान 36 है तो उसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों यहाँ पर उसका जो मास बताया है वो कितना बताया है, 36, और जो एटॉमिक नंबर है वो है 17। तो दोस्तों 17 हो गई इसमें प्रोटॉनों की संख्या, तो यहाँ पर न्यूट्रॉन की संख्या तो 17 और 19 कितने हो गए, 36। तो उसमें न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी, वो होगी 19। तो ऑप्शन इसका बी जो है वो सही हो जाएगा 19। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। Thanks for watching, God bless you all.